Hello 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 hello, कैसे हो आप लोग, कैसे हो आप लोग? दोस्तों मेरा नाम है Prashant Jain. Question of the day में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का क्वेश्चन स्ट्रेट लाइन का, जिसमें geometry के कॉन्सेप्ट मिक्स होने वाले हैं। JEE Main 2021 का ये क्वेश्चन है, 18 मार्च इवनिंग शिफ्ट के अंदर ये आया था। तो दोस्तों क्विकली क्वेश्चन पढ़ते हैं। Let the centroid of the triangle equilateral triangle ABC be at origin. One of the sides of equilateral triangle be along the straight line x plus y equal to 3. If capital R and small r be the radius of circumcircle and incircle respectively of triangle ABC, then capital R plus R is equal to. ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अब ये क्वेश्चन स्ट्रेट लाइन का है, 2021 में आया था। अब आप सोच रहे होंगे कि एसओटी तो गायब हो चुका है, तो ये geometry के क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं? तो यार ये सब मिथ्या बात है। बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, एक ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगा, उससे बहुत ईजी हो जाता है, आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो काफी आसान है। अब आप सोच के देखिए कि ये सेंट्रॉइड है, राइट, ये आपका सेंट्रॉइड है, ये एक लाइन है x plus y equal to three. अब बच्चे क्या करते हैं इसके अंदर, सर ये एल्टीट्यूड डालो आप, फिर ये जो लाइन है यहां से कुछ तो एक ऐसा Equilateral Triangle बनेगा। मैं आप लोगों को दोस्तों ये चीज बता सकता हूं कि इसके अंदर आप लोगों को कुछ भी ऐसा करने की जरूरत नहीं है। एक बहुत ही सिंपल फॉर्मूला हम लोगों को लगाना है, उससे आपका काम हो जाएगा। आप सोच के देखिए, Equilateral Triangle के अंदर जो Equilateral Triangle होता है, ये प्रॉपर्टी होती है, सेंट्रॉइड, सरकम ऑर्थोसेंटर, सरकम सेंटर और इन सेंटर कोइंसाइड करते हैं। मतलब अगर सेंट्रॉइड आपको दे रखा है तो वो सभी चीजें हैं। अब आप देखिए दोस्तों, ये लाइन आपकी x plus y equal to three है, ये पॉइंट आपका जीरो कॉमा जीरो है जो इन सेंटर है। अब ध्यान से देखिएगा, इन सेंटर है, इन सेंटर से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है वही स्मॉल आर होता है। तो हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल देते हैं, zero plus zero minus three upon root two, तो थ्री अपॉन रूट टू आपका आंसर आ गया, करेक्ट। ये आपका स्मॉल आर आया है, स्मॉल आर आप लोगों का थ्री अपॉन रूट टू हो गया। अब देखो Equilateral Triangle में capital R upon small R का रेशियो टू इज टू वन होता है। क्यों भाई? क्योंकि देखो ये सरकम सेंटर है, सरकम सेंटर का वर्टेक्स से जो डिस्टेंस होता है वही कैपिटल आर होता है, और सेंट्रॉइड मीडियन को टू इज टू वन के रेशियो में डिवाइड करता है। Equilateral Triangle में जो मीडियन है वही एंगल बाइसेक्टर है, वही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, वही एल्टीट्यूड है, सब सेम है। तो टू इज टू वन हो गया, इसका मतलब कैपिटल आर आपका सिक्स अपॉन रूट टू हो गया। तो आर प्लस स्मॉल आर की अगर मैं बात करूं तो वो नाइन अपॉन रूट टू हो जाता है।
आई बात समझ में? बहुत ही सिंपल ये क्वेश्चन है, मगर ये तभी आप लोगों से हो पाएगा जब आप लोगों ने ये प्रॉपर्टीज याद रखी है। तो मैं आप लोग को दोस्तों एसओटी के अंदर चेकलिस्ट बता देता हूं जो आप लोगों को पता होना चाहिए, चाहे आप सोचते हो कि सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल नहीं है सिलेबस में। आपको देखिए सेंटर्स ऑफ ट्रायंगल ढंग से आने चाहिए। वैसे सेंटर्स ऑफ ट्रायंगल आपके स्ट्रेट लाइन के अंदर भी आ जाते हैं, मैंने भी अपने lecture में बढ़ाया है, मेरा जो बाउंस बैक का lecture है। उसके अलावा sine rule and cosine rule आपको आना चाहिए, ठीक है, साइन रूल और कोसाइन रूल आपको आना चाहिए। Capital R A B C upon four delta होता है, small R delta upon S होता है। ये दोनों फॉर्मूले आपको क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए। एसओटी के अंदर ये चीज अगर याद होंगी तो बहुत अच्छी बात है, और अगर ये याद हो जाती है तो कंप्लीट ही हो गया फिर। Tan A by two delta upon S into S minus A होता है। डेल्टा क्या है? एरिया। हिरोन्स फॉर्मूला जो होता है basically S, S minus A, S minus B into S minus C. अगर आप लोगों को ये सब चीजें याद है ना दोस्तों, आपका पता है दिमाग में अपने आप geometry आएगी। वरना ये क्वेश्चन है ना, अगर स्ट्रेट लाइन मेथड से करोगे, थोड़ा सा हमने ज्योमेट्रिकली यूज किया, देखो R by R two two one होता है, Equilateral Triangle में सब चीजें एक ही जगह होती हैं। अगर आप लोग ये चीज यूज नहीं करोगे ना, जो ज्योमेट्रिकल फैक्ट्स है आप लोगों ने बचपन में भी पढ़े होंगे, तो ये क्वेश्चन है ना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो सकता है, ठीक है। कोऑर्डिनेट से तो अनथिंकेबल लगता है मुझे कि भाई कैसे होगा। तो geometry का जो एप्लीकेशन है, खासकर नाइन्थ और टेंथ क्लास की geometry, वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप देखिए ये सोचते हैं कि एसओटी सिलेबस में नहीं है तो मतलब अच्छी बात है, अगर आप ये सोच रखते हैं तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन में आप लोग मिस आउट करेंगे डेफिनेटली, मुझे ऐसा लगता है, बिकॉज इम्प्लिसिट ये चीज़ आएगी सही। तो centre of triangle, sine cosine rule, R is equal to A B C by four delta, small R is equal to delta by S, tan A by two के फॉर्मूले और delta root S into S minus A जो हिरोन्स फॉर्मूला होता है, ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छा लगा। बहुत एलिमेंट्री क्वेश्चन है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट चीज़ें यही होती है कि यार डिफिकल्ट क्वेश्चंस तो आप छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, मगर ऐसे सिंपल क्वेश्चन आप लोगों के सारे करेक्ट होने चाहिए। Thank you.